Hello friends, welcome to SK creativity. तो फ्रेंड्स, आज हम एक गद्दा बनाना सीखेंगे जो कि हम पुराने बचे हुए कतरन के साथ बनाएंगे। तो वीडियो आप पूरा देखिएगा। फ्रेंड्स, आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो मैंने एक कर्टन का कपड़ा लिया है। तो ये वाला कपड़ा, ये जो मेरे कर्टन थे ना, इनकी मैंने एक बेडशीट भी बनाई है, उस पर भी मैंने इसको यूज़ किया है। तो अभी मेरे पास थोड़ा सा और बचा है ये कपड़ा, तो इसी का आज हम गद्दा बनाएंगे। तो आप बड़े साइज़ का भी बना सकते हो, लेकिन ये देखिए मैं आपको एक कर्टन पे ही बताऊंगी। तो मैंने डबल फोल्ड करके कर्टन को स्टिच कर लिया है। एक साइड से हमने ओपन रखा है और बाकी इसको सारा स्टिच कर लिया है। तो ये देखिए इसको हमने बनाना कैसे है। देखो इस साइड भी सिलाई लगा ली है और चौड़ाई में मैंने इसको फोल्ड कर लिया ना, और एक साइड पे सिलाई लगा के और नीचे वाली साइड पे भी सिलाई लगा दी। तो इसकी जो लंबाई है वो ये वाली मैं आपको दिखा देती हूँ कितनी मैं बना रही हूँ। फोर्टी टू लंबाई है इसकी और चौड़ाई में साढ़े सतारह इंच है। तो आप बड़े साइज़ का भी बना सकते हो, जितना बड़ा आप बनाना चाहते हो। तो ये देखिए इसमें हमने भरना क्या है, जो हमारे पास जैसे पुराने कपड़े पड़े होते हैं, वेस्ट छोटे मोटे कतरन जो पड़ी होती है ना, वो हम इसके बीच में भरेंगे। आप कॉटन का भी बना सकते हो, लेकिन हम घर पे वेस्ट मटेरियल के साथ ही इसको सारा बनाएंगे। जैसे जो कि छोटे मोटे कतरन होती है हमारी, हम फेंक देते हैं ना, उन्हीं का ही आज हम reuse इसमें यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले हमने एक पूरा कपड़ा बिछा देना है। तो ये मेरा एक दुपट्टा था जो कि ख़राब हो गया था, वो बिछा दिया नीचे। और ये देखिए ऐसे ही सारी जो छोटी छोटी कतरन है उनको बिल्कुल सेट करते हुए हमने पूरे इसको भरते जाना है। तो इसको उल्टाने का, सीधा करने का आपको एक नया तरीका मैं आज बताऊंगी, तो आप पूरा देखिए वीडियो, आपको काफ़ी पसंद आएगा। पहले हमने क्या करना है, इस पर पूरे छोटे छोटे कपड़े जितने भी हमारे पास पड़े हैं, छोटे बड़े जैसे भी पीस पड़े हो ना, ये देखिए ऐसे सेट करते जाना है। तो सारी साइड पे हमने बराबर करके इसको भरना है। तो ये छोटी मोटी फोम भी पड़ी थी मेरे पास ना, वो भी मैंने इसके बीच में भर ली। और सूट जब मैं स्टिच करती हूँ तो छोटे मोटे जो पीस निकलते हैं ना, उनको भी सारा मैंने भर लिया। और लास्ट में हमने क्या करना, पूरा बराबर कपड़ा ऊपर से एक बिछा देना है। तो ये देखिए लास्ट में जो है हमने ऐसे पूरा इसको बिछा के कवर कर लेना है। और ये देखिए पूरा मैंने भर दिया। अब इसको हमने देखो कैसे करना है, जिस साइड से ये ओपन है ना उस साइड से हमने फोल्ड नहीं करना, ये दूसरी साइड से मैं कर रही हूँ। तो ये देखिए ऐसे हमने इसको फोल्ड करते हुए, ये देखिए, तो ये जो नीचे वाला कपड़ा है ना, मैंने उल्टा करके रखा है, उल्टे में ही भरा हमने इसको। ये देखिए ऐसे पूरा रोल करते हुए आराम से। अब ये देखिए हमने इसको कैसे सीधा करना है। ये देखो जो ओपन वाली साइड है ना, ये देखिए इसको ऐसे करके बिल्कुल धीरे धीरे, ताकि जो बीच में हमने कपड़े भरे हैं ना, वो हमारे बिल्कुल भी इकट्ठे ना हों। ये देखिए, ऐसे भरते हुए अब इसको हमने ऐसे खोलते जाना है। ये देखिए, तो बहुत ही आसान तरीका है ये। बिल्कुल बराबर आएंगे कपड़े हमने जो इसमें भरे हैं ना। यहाँ पे आप किसी की मदद ले सकते हो। ये देखिए यहाँ से, तो साथ साथ में आपने इसको खींचते जाना है और जो अपने अपने आपने इसमें कपड़े भरे हैं ना छोटे मोटे, वो बिल्कुल भी इकट्ठे नहीं होंगे। ये देखिए, बहुत ही बराबर करके प्रॉपर तरीके से हमारे ये आ जाएंगे। ये देखो, अब हमने क्या करना है, इसको उठा के ना धीरे से दोनों साइड से उठाना है और ऐसे ऊपर को एक बार उठा के अच्छे से सेट करना है। ये देखिए ऐसे, ये देखिए हो गया ना अच्छे से सेट। ज़्यादा हिलाना नहीं है, बस धीरे से उठा के दो तीन बार उठा के और नीचे रख देना है। तो ये देखिए कपड़े जो हमने बीच में फिल किए थे ना, वो बिल्कुल भी इकट्ठे नहीं हुए। अब ये जो इस साइड से हमने ओपन रखा है ना, ये देखिए यहाँ से पूरा बराबर करते हुए हमने इसको स्टिच कर देना सुई धागे से, यहाँ से पूरा बंद कर देंगे। बाद में हम इस पर क्विल्टिंग करेंगे। तो क्विल्टिंग आप हाथ से भी कर सकते हो, छोटे छोटे टांके लगाकर, लेकिन मैं मशीन पे ही क्विल्टिंग करके आपको दिखाऊंगी। तो मशीन पे जब भी आपने क्विल्टिंग करनी है तो आपने जो है ऐसा जो मैंने ये बीच में जैसे कितने सारे कपड़े भरे हैं ना, तो आपने 21 नंबर की सुई इस पे लगानी है ताकि सुई हमारी टूटे नहीं, और बिल्कुल धीरे धीरे करके हम इसको जो है क्विल्ट करेंगे। तो पूरा पहले मैं स्टिच कर लेती हूँ। ये देखिए स्टिच कर लिया है मैंने एक साइड से। अब हमने इसको मशीन से टांके लगाने हैं, तो मैं आपको दिखाती हूँ हमने इसको उठाना कैसे है। बिल्कुल रोल करके लेकर जाऊंगी मैं इसको मशीन पे, धीरे धीरे करके रोल कर लेंगे ताकि हमारे कपड़े इकट्ठे ना हो। ये देखिए ऐसे रोल करके मैं मशीन पर लेकर आई इसको, जो हम ये गद्दा बना रहे हैं। ये देखिए, तो धीरे धीरे खोल के ज़्यादा हमने इसको, ये देखो यहाँ से एक साइड से फोल्ड करके रखना है ताकि हमारे जो बीच में हमने कपड़े फिल किए हैं ना, वो हमारे हिले नहीं। अब बिल्कुल आराम से धीरे धीरे बड़ा टांका करके हमने इस पर धीरे धीरे मशीन चला के पूरा क्विल्टिंग कर लेनी है। तो ये देखिए मशीन ना बिल्कुल आपने स्पीड से नहीं चलानी, यहाँ पे धीरे धीरे कपड़े को सेट करते हुए आराम से हम इस पर क्विल्टिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आपने ज़रूर बताना कि आपको मेरा ये आइडिया कैसा लगा, और अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अपने दोस्तों में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, क्योंकि पुराने कपड़े, फटे पुराने कपड़े तो हर किसी के घर में होते हैं। तो जैसे कोई बिल्कुल बेकार कपड़े होते हैं ना, जो को बिल्कुल यूज़ में नहीं आते, तो उनको आप इसके बीच में भर सकते हो।
ये देखिए एक साइड से सिलाई लगाते हुए ऐसे ही मैं सीधी ले जाऊंगी, फिर घुमा के दूसरी साइड को लाकर ऐसे ही सारा जो है इसको गद्दे को हम क्विल्ट कर लेंगे। तो ये देखिए हाथ से हमने धीरे धीरे ये देखिए सेट करते जाना है ताकि इसमें कोई झोल ना आए। और मैंने आपको बताया सुई से भी आप टांके लगा सकते हो। ये देखिए ऐसे घुमाते हुए पूरा मैंने ना इसको क्विल्ट कर लिया। और जो कपड़े हमारे अब बिल्कुल भी इकट्ठे नहीं होंगे, चाहे आप इसको मशीन में वॉश कर लो, जैसे मर्जी वॉश कर लो, कपड़े हमारे बिल्कुल भी इकट्ठे अब नहीं होंगे क्योंकि हमने इनको स्टिच कर दिया है अच्छे से। तो ये देखिए सारा मैंने सिलाइयाँ लगा ली है ना। तो देखो कितना प्यारा हमारा ये बन गया। जो पुराने छोटे मोटे पीस मेरे पास पड़े थे वो सारे पीस जो है मैंने इसमें यूज़ कर लिए। तो फ्रेंड्स ऐसा जो है आप बड़े साइज़ का भी बना सकते हो। तो काफ़ी ये थिक बना है, देखो काफ़ी इसकी थिकनेस आई है। तो ये देखो फ्लोर पे या कहीं पे भी आप धूप पे बैठ रहे हो उसको यूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही।